बच्चों ने काफी इंसिस्ट किया कि ममा बहुत दिनों से हम कहीं घूमने नहीं गए हैं चलिए आज आपका बड़े है चलिए और आज के दिन मैं काफी लो फील कर रहे थी मेरी तबेत कुछ ठीक नहीं थी लेकि बच्चों के कहने के वज़ा से फिर हम लोग निकल लिए है मौल जाने के लिए क्योंकि बाहर बहुत गर्मी है मौल वगरा में गुमना तो थोड़ा ठीक लगता है क्योंकि वहां गर्मी नहीं लगती है और बाहर आपको कहीं जाना है तो गर्मी के मौसम में बिल्कुल भी निकनने का मन नहीं करता है और जब से मेरी अंकू छोटी है इसकी वज़े से तो मैं और भी नहीं निकलती हूँ क्योंकि बच्चों के साथ कहीं जाना यानि कि बहुत ही मुस्किल काम होता है, टास बहुत ही मुस्किल होता है इनको साथ में ले जाना और इनको मैनेज कर पाना इनको हर चीज चाहिए, हर तरह दोड़ना है ममा ये भी चाहिए ममा वो भी चाहिए मुझे ये चाहिए वो चाहिए तो इस वज़े से काफी परेशानी होती है इनको कहीं ले जाना लेकिन इनका गूमने का बहुत मन करता है तो हम लोग आ गए हैं मौल और यहां पर काफी अच्छी अच्छी सी चीजें है लेकिन ये सबसे ज़्यादा अंकू परेशान कर रही है कर रही है जैसे भी मैं कोई चीज देखती हूँ उसकी तरफ आगे बढ़ने कोशिश करती है उसको देखने कोशिश करती है तो इनको सबसे पहले हो मुझसे पहले वहां पहुत जाना है इनको हम से पहले वो चीज़ चाहिए कुछ देखने ही नहीं दे रही है मैं यहां पर काच के कंटेनर वगेरा देखना चाह रही थी लेना चाह रही थी लेकिन इनको पकड़ के रखा हुआ था कि यह ऐसा नहो कुछ भी गिरा दें कुछ भी तोड़ दें जिसका मुझे फाल्तू में उसके पैसे भरने पड़े बेवज़े तो इस वज़े से मैं चीजे ज़्यादा नहीं देख पाई और सामान तो यहां पे काफी अच्छा लग रहा था देखने में गया और जरूरत का भी सामान देख रहा था लेकिन बस वही है कि लेना हमको वही है जो मुझे चाहिए तो यहां पे मैं देख रही हूँ क्योंकि मुझे चाहिए होता है वीडियो पगरा के लिए सर्व करने के लिए तो मैं यहां पे वही देख रहे थी लेकिन यह काफी डैमेज सी लग रही थी यह स्कौयर में सर्विंग प्लेट थी और बस थोड़ी ही थी जादा नहीं देख रहे थी यहां पे मैंने तेखी प्लेट वगरा है फिर उसके बाद में पहले यह मुझे ग्रीन कलर की प्लेट काफी अच्छी लगी देखने में लेकिन इसकी प्लास्टिक मुझे कुछ सही नहीं लग रहे थी फिर देखने में मुझे रेड जादा अच्छी लगी तो मैंने यहां से रेड ले ली है और य कड़ी का पीस है के वले उसकी फिनिशिंग वगरा भी अच्छी नहीं थी तो मैंने तो नहीं लिया और आइटम जो मुझे चाहिए थे जैसे चाहिए थे वैसे मुझे उतने ज्यादा नहीं मिले मुझे स्टील की एक कड़ाई भी लेनी थी वो भी मैंने काफी सर्च की ले इसी नहीं थी काफी हलकी कड़ाई थी तो इन में खाना बनाना यानि की खाना जल जाता है खाना बनाओते समय तो कोई फायदा नहीं है वैसे मेरे पास बहुत सारी कड़ाई हैं लेकिन स्टील की एक चाहिए थी और हम लोग यहां बाहर निकले तो यहां बीटियस के मेंब सब्सक्राइब मेरे हजबें की चॉइस है पर बटे पर गिफ्टिया है उनका ही चॉइस से मैंने शर्वाया है इससे सल्वार सूट काफी दिलों के बार मैंने शर्वाया थी करने के बास कट करेंगे तो मैं रेडी हो चुकी हुची हूओ मैंने नहीं खरीदी है क्योंकि मेरे पास एरिंग थी ये देखिए ये मेरे सुट से बीकली मैच कर रही है तो मैंने स्ट्राइबी के नहीं लेती हूँ और जब तक मैंने आर्ती की तब तक मेरे हस्बंड ने केक निकाल दिया और उस पे कैंडल्स वगेरा लगा दी हैं और यहां पर मैंने केक कट कर दिया है और सबसे ज़्यादा एक्साइटड तो अंकू है क्योंकि उनको ही सबसे ज़्यादा केक पसंद एक्साइट है ग्साइट अंकवी है और यहां पर सबको केक खिला दिया गया है और और अगे थोगा खाना पीना और फटाफट से हम लोग केक कट करने के पाद थोड़ी सी फोटो तो खिचाई और थोड़ा सा इंजॉय किया और उसकी बाद में बस फिर हम लोगों ने खाना पीना खाया और बस आज का वड़े ब्लॉग इतना ही और तो मैं लाई हूँ कुछ थोड़ा बहुत अपने किचन से रिलेटेट सामान तो यह लाई हूँ मैं पेटर और यह क्लिए मेरा घ्रेटर खराब हो गया था तो पफूब गया था तो मुझको इसकी ज़रूरत थी तो मैं यह लेके आई हूँ यह मुझे मिला है 99 रुपीज और इसकी स्टील काफी अच्छी है तो यह अच्छा लगा मुझे तो मैसी रह लेके आई हूँ और नेक्स आइटम है मेरा यह स्ट्रेटर क्योंकि मेरे पास जो चोटा था उससे अगर कुछ ज्यादा सामान चानना होता था तो प्रॉब्लम आती थी मैंने फूटी वाला ब इसका प्राइज है 249 मेरा थर्ड आइटम है यह प्लेट्स जो बाइवन गेट वन फ्री है तो यह मुझको पड़ी है 150 की और वैसे इनका प्राइज था इनका प्राइज 145 रुबीस था और यह बाइवन गेट वन फ्री है तो मुझको यह 150 की पड़ी है काफी अच्छी प यह बाउल और यह काफी अच्छे दिखे मुझे काफी सुंदर लग रहे हैं वाइट कलर के और यह वैसे इसका प्राइज है 98 रुपीज लेकिन मुझे यह बाइवन गेट वन फ्री पर मिला है तो 99 रुपीज के मुझे यह टू बाउस मिले हैं मेरे आने वाले वीडियो में आप इसको अच्छे से देखे लिए मैं इसका यूज करने वाली होन का इस पैचुला इसकी मुझे काफी जरूरत थी और मैं यह काफी दिन से लेना चाहा रही थी और लेकिन मैं मुझे ऑनलाइन में थोड़ा सा कम ट्रस्ट होता है इस वाज़े से मैंने सुचा कि मैं क्यो अब लेकिन वीडियो में अच्छा लगता है सारे लोग यूज करते हैं तो मेरे पास नहीं था तो मैं लेकिन आई हूं इसको और अगर आक नाउनिस्टिक पैन पर इस्टील आले इस पैचुला यूज करते हैं तो काफी स्क्रेच्च आजाते हैं तो इस वाजिसे मैं यह यह ट्स्टिंग गलप्स यह में लेके आई हूं काफी दुनों से यह सूच रही थी लाने को आपर मैं ला नहीं पा रहे थी में मार्कट में जा पा रही थी तो अब मैं यह तो मैं लेकि आए हूं और यह मुझे को पड़ा है यह मुझे पड़ा है सेवेंटीनाइन रूप यह इस तरीके का ग्लास का बावल ये मोगल गंद्र का पड़ा है और मुझको इसकी काफी जरूरत थी कि मैं ये लेके आई हूँ, मैं कुछ और आइटम्स ग्लास के लेके आई हूँ, ये बाउल्स हैं, ये 6 पीसे बाउल हैं, ये मुझे पढ़े हैं 160 रुपीस के, क्योंकि इसमें कोई भी इंग्रीडेंस वगेरा ये रखने में काफी अच् ये 6 पीसे हैं, और ये मुझे पढ़े हैं 579 रुपीस के, ये देखने में काफी अच्छे हैं, सिंपल हैं, और काफी सोबर लग रहे हैं, और मेरे पास जो ग्लास थे, वो तूट गए थे, एक ही आदा पीस बचा हुआ था, तो मुझे इसकी भी काफी जरूरत थी, इसे मै ये लेकर आई हूँ, और आप आने वाले वीडियो में ये सारे आइटम्स आप देखने वाले हैं, और वैसे तो मार्केट में जब आप जाते हैं, मॉल वगरा में इतना सारा आइटम होता है, ऐसा लगता है कि सारा सामान क्यों ना खरी लिया जाई, इसकी भी जरूरत है, लेकिन हमको लेना वही चीज़े चाहिए, कि जिसकी हमें जरूरत हो, जिसको हम यूज करने वाले हैं उसको, और धीरे धीरे करके मैं सारे आइटम्स लूँगी और आपके शाद शेयर कर, अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, अगर आज का वीडियो कमेंट और सब्सक्राइब भी कीजेगा, और बेल आइकन को प्लीज हिट कीजेगा, जिससे मेरी आने वारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और अगर अगर वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो, तो प्लीज शेयर कीजेगा, और बस आज के लिए इतना मेरे कीजेगा, जिसक्राइब का नो के लिए कीजेगा, बबद।धकी जरीग बदी अटेगा, जिसस्राइब का नो कीजेगा